अईओ नो चुप कर बे मुंबाराखो बस्ती वालो हकूमत ने तुम्हारी बस्ती में बिजली लगा दिया है निकालो आप 100,000 रुप्या मिठाई का अरे भाया बिजली तो लगा दिया है हम वे इस बिजली का क्या पैदा होगा हम का हे दे 100,000 रुप्या ओ तुसी पागलो, बिजली के बड़े फैदे हैं, मोटर लगाओ, नलके का जंजट खतम बलब जलाओ, अंधेरा खतम, पंक्खा चलाओ, गर्मी खतम फिर भी अगर फाइदे कम लाग रहे हो न, सुच के अंदर दो उंगलियां डालो, बंदा खतम अगर हम पंक्खा, बलब, फूम, मोटर एक साथ चला दें तो तो फिर जब बिल लाएगा न, तेरे पास जितना भी पैसा है, सारा खतम ये बिजली भी, मेरी बीवी जैसी है फिर तो बातें ना बनाओ, तुम सब के घरों में बिजली लग चुकी है अब चाय वै भी पिलाओ मुझे, और सो सो रपिया मिठा ही का भी दो आजो शाने, जा बाओ के लिए चाय बनुआ के लाएगा चेनी अलग से लाना, जब तक ये चाय लाता है, मैं आपको बिजली के बारे में समझा देता हूँ, कैसे इस्तमाल करनी आए हाँ, समझाई दो यहाँ लगाए थे ना बलफ हाँ जी चल यह होता है बोर्ड इसको दबाने से बलफ जल जाता है, ठीक है? अबे, खराब करेगा क्या? ऐसे नहीं करना बस एक बार जलाना है, फिर बंद कर देना है, चलो बैठे बैठे, चाय आ रही है अबे, यह कैसी डिश है? तुम्हारे तो प्याले का भी सतिया नास है चीनी के लिए भी बरतन नहीं मिला मेरे मिठाई के पैसे निकालो अबे, चीनी खा के भी मिठाई के पैसे मांग रहा है हमारे पास पैसे नहीं है पड़े कंजूस लोगो तुम यार खिजर, एक महीना पहले आपने किसी बस्ती में ट्रांसफार्मर लगाया था? जी साब, वो पागलों की बस्ती में बिजली लगवाई थी एक महीना घुजर गया पूरी बस्ती ने सिरफ पांच यूनिट इस्तमाल किये यही कैसे हो सकता है जा के पता करो, कहीं बिजली चोरी तो नहीं हो रही सिरफ पांच यूनिट इस्तमाल किया है पूरी बस्ती ने? हाँ जी, मैं चेक करता हूँ सर ट्रांस्फार्मर तो ठीक है, मीटर में गड़ बढ़ होगी मीटर भी ठीक है, कुछ समझ नहीं आ रहा इतनी बड़ी बस्ती है, पूरे महीने में सिरफ पांच यूनिट इस्तमाल हुए है कुछ तो गड़ बढ़ है बस्ती वालों से बात करता हूँ ओए, बिजली का बेल आ गया है तुमारा पूरे महीने के अंदर सिरफ पांच यूनिट ही बने है बिजली इस्तमाल ने करते तुम लोग अरे साब करते हैं ना बिजली इस्तमाल जब से आप बिजली लगा आगे गए हमारे तो मज़े हैं मज़े हम रोज बलफ जलाते हैं रोज आखिर मसला क्या होगा मुझे दिखाओ कैसे बलफ जलाते हो तुम आजो अरे साब ये देखो जब पहले बिजली नहीं होती थी ना अंधेरे के अंदर हमें तिया जलाने के लिए माचस ही नहीं मिलती थी माचस ढूनते ढूनते कभी हम इस दिवार में लगते थे कभी उस दिवार में लगते थे अंधेरा बहुत होता था था ना अब तो बिजली लग Election है ना अब पहले हम बलफ जलाते हैं फिर थूंडते हैं माचस कहां गई लिजली माचस येरी माचस फिर हम जलाते हैं इसलिए अब देखो साब जी कितना फैदा दी है बिजली ने यह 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 यह